नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूँ डॉक्टर वाई राखी और इस वक्त आप जुड़े हैं मेरे साथ। सबसे पहले आपने जो मन से व्रत रखा है उसकी हार्दिक शुभकामनाएँ। आपके पुत्र हो या पुत्री हो, भगवान करे आपके बच्चों की बहुत लंबी उम्र हो और जीवन में सक्सेस भी ज़रूर पाएँ। देखिए, मैंने भी ये बिहार में जो धागा पहना जाता है जतिया, ये किसी ने मुझे बिहार से भेजा है और बोला है राखी जी आप देव के नाम से इसे ज़रूर पहनिएगा। मैंने आज पहली बार ज़िंदगी में जतिया पहना है। Thank you so very much. और मैं हमेशा इसे पहनूंगी और संभाल कर रखूँगी। और ये मेरे लक्ष्मी जी के सोलह धागे, दो देव के, दो सुरेश जी के, दो मेरे, छः धागे होने चाहिए। बट मैंने ये सोलह धागे बांधे हैं क्योंकि मैंने अब बाकी सारे धागे अपने परिवार के नाम के बांधे हैं। व्रत बहुत अच्छे से चल रहा है। अब मैं चार बजे कहानी सुनने जाऊंगी और कहानी को सुनूंगी और कहानी सुनने से पहले मैं आपको कहानी सुना रही हूँ। इस व्रत को लेके कई कहानियाँ हैं, लेकिन मैं आपको दो कहानियाँ सुनाऊंगी आज। सबसे पहले कहानी की अगर बात की जाए तो एक जंगल के अंदर एक चील थी, ठीक है, और एक सियारनी थी। दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, दोनों साथ में घुमा करते थे। एक दिन घूमते घूमते उन्होंने देखा कि गांव में कुछ महिलाएं जो हैं पूजा कर रही हैं और व्रत रख रही हैं और धागे बांध रही हैं और एक दूसरे के साथ हंस खेल रही हैं। तो चीलनी ने और सियारनी ने वो कहानी सुनी और ये वचन लिया कि वो भी ये व्रत रखेंगी। चील तो भूखी रह गई, लेकिन सियारनी से भूखा नहीं रहा गया, वो भूखी नहीं रह पाई और उसने बीच में व्रत तोड़ दिया। तो सियारनी जब जब बच्चे देती, पैदा करती, उसके सारे बच्चे मर जाते और चील के जो भी बच्चे पैदा होते उनकी बहुत लंबी उम्र होती। छोटे में एक ये कहानी है कि इस व्रत को पूरे नियम और पालन के साथ रखना चाहिए। लेकिन दूसरी कहानी है कि एक नगर के अंदर एक राजा था और वो बहुत विद्वान था, बहुत दयावान था, वो लक्ष्मी की बेहद पूजा किया करता था और उसकी पत्नी बहुत घमंडी थी, वो भगवान को बिल्कुल नहीं मानती थी और साफ सफाई का भी ध्यान नहीं रखती थी और अक्सर उसको इसी बात से परेशानी थी कि मेरा पति हमेशा दान पुण्य और पूजा पाठ में लगा रहता है। एक दिन लक्ष्मी जी क्रोधित हो गई और उसका घर छोड़कर चली गई, वो बर्बाद हो गए। लेकिन उसके कुल गुरु ने उसको बता दिया कि तुम्हारी बर्बादी का कारण तुम्हारी पत्नी है। तुम्हारी पत्नी इतनी घमंडी है कि उसने लक्ष्मी का अपमान किया और लक्ष्मी उसे छोड़कर चली गई। अब लक्ष्मी को मनाने के लिए अपने गुरु के साथ राजा जंगल में चला गया और जंगल में रहने लग गया और तपस्या की। तपस्या करके उसने अपना राजपाट सब कुछ पा लिया। इधर जो आ, रानी थी जिसे उसे घर से बाहर निकाल दिया था, वो अब एक साधु के पास रहने लगी और उसे अपनी गलती का एहसास था। और एक दिन राजा शिकार करता करता उसी जंगल के आश्रम में पहुंच गया जहाँ रानी रहती थी। राजा शिकार कर रहा था तो काफ़ी रात हो चुकी थी।
राजा का वापस जाना मुश्किल था, रात को वहीं टेंट लगाकर रुका गया और राजा ने बोला, आसपास देख कर आओ, मेरे खाने का कोई इंतज़ाम किया जाए। तो वो पहुँचे गुरु के आश्रम में तो गुरु तो थे नहीं, गुरु बाहर गए हुए थे, रानी थी, रानी ने बोला, क्या? तो बोले, राजा आए हैं। अब रानी पहचान गई कि उसका राजा आया है, नाम बोला तो तो उसने क्या किया, सियार उसने जो है तीतर लिए, तीतर को काट कर उसका गोश्त बनाकर राजा के लिए भेजा। एक बाइट खाते ही राजा बोला, ये तो स्वाद मेरी रानी का है और मेरी रानी के सिवा ये स्वाद कोई और नहीं बना सकता। तो मेरी रानी है ये, मैं उसे देखने के लिए सुबह आश्रम जाऊँगा। आश्रम पहुँचा तो गुरुजी मिले, दोनों का मिलाप हो गया। गुरु ने कहा, इसे माफ़ कर दो, ये अपनी गलती के लिए बहुत क्षमा याचना चाहती है और अब ये अपनी पूरा राजपाट सब अच्छे से संभालेगी और तुम्हारा भी पूरा ध्यान रखेगी। बोले, ठीक है। बोले, जब बेटी जाने लग गई, उसे दही का बर्तन दिया और बोले कि मैंने तुझे अपनी बेटी बना के रखा, अगर ये दही रास्ते में हिले तो समझना तेरा पिता मर गया, और अगर ये दही ना हिले तो मैं जीवित हूँ, तो तू, मैं मरूँ तो मैं अपना वादा पूरा करने आ जाना। अब कभी ऐसा हो सकता है कि दही आप किसी बैलगाड़ी में या घोड़े पर लेकर जाओ और वो ना हिले, वो तो हिलेगा, क्योंकि गुरु थे, वो एक परीक्षा ले रहे थे। तो जैसे ही रानी थोड़ी दूर गई, दही हिला, उसने बोला, भाई मुझे तो मेरे पिता के पास वापस जाना है, मेरे पिता की मृत्यु हो गई। राजा ने कहा, तुम बेकार की बातें मत करो, वो कोई तुम्हारा पिता विता नहीं है, हो गया जो होना था, मैं उसे काफ़ी अशर्फियाँ दे आया हूँ, उसे भूल जाओ। तो रानी बोली कि नहीं, तो मुझे उन्हीं की वजह से मिले हो और जो गलतियाँ मैं पहले कर चुकी हूँ अब नहीं करूँगी, मुझे अपने पिता के पास वापस जाना है। खैर एनी how वो वहाँ पहुँच गए। देखा तो गुरु जिंदा थे। तो उसने बोला, पिताजी आपने तो कहा था, तो बोले मैं तुम्हारी परीक्षा ले रहा था। और रानी अपनी परीक्षा में सफल हुई, उन्होंने उसे सदा सुहागन रहने का और सौ पुत्रों का आशीर्वाद दिया। तो ये है पुत्र जीविका व्रत की कहानी। आपने व्रत रखा है या नहीं रखा, कहानी सुन लीजिए, बच्चों को सुना दीजिए, क्योंकि सुनने वाले को, कहने वाले को और हुंकार भरने वाले को, लक्ष्मी जी के जयकारे लगाने वाले को पूरा फल मिलता है। आपका व्रत अच्छे से हो और मेरी स्टोरी भी पाँच मिनट में कंप्लीट हो गई। I love you guys. मेरा बहुत सारा प्यार और आशीर्वाद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। एंड जस्ट प्रॉमिस मी कि आप पूरे दिन में दो से पाँच सब्सक्राइबर इस चैनल के और डॉक्टर वाई राखी चैनल के ज़रूर बढ़ाएंगे। दिवाली तक हमारा परिवार बहुत बड़ा होना चाहिए, क्योंकि इस बार दिवाली पर है आपके लिए बहुत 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 कुछ खास। और वो खास केवल हमारी ज़िंदगी नहीं बदले, औरों की भी ज़िंदगी बदले, क्योंकि कर भला तो हो भला। जय माता दी।